आज हम कुछ प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे मैथमेटिकल फिजिक्स के, जिसमें से पूरा सिलेबस ये है और डायमेंशनल एनालिसिस से लेके miscellaneous like Dirac delta everything. और ये हम प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं CSIR UGC NET physical science के पी वाई क्यूज़, जो थर्टीन ईयर्स के जो पी वाई क्यूज़ हैं उनको हम टॉपिक वाइज सॉल्व करेंगे। तो इसमें हम सबसे फर्स्ट जो यूनिट है डायमेंशनल एनालिसिस। डायमेंशनल एनालिसिस में जो फर्स्ट प्रॉब्लम वो है ये है कि using dimensional analysis Planck defined a characteristic temperature TP from powers of the gravitational constant G, Planck's constant H, Boltzmann constant Kb and uh, the speed of light c in vacuum. The expression for TP is proportional to means यदि हम यहाँ पर हम जो TP का एक्सप्रेशन है उसका सॉल्यूशन देखेंगे। हम्म, हमें दिया क्या गया है, स्पीड ऑफ लाइट सी, जिसका जो डायमेंशनल फॉर्मूला होता है एल टी माइनस वन, और प्लैंक्स कांस्टेंट, प्लैंक्स कांस्टेंट की वैल्यू होती है आप M L two T minus one, और इसके बाद के वी, के वी जिसको हम बोल्ट्जमान कांस्टेंट बोलते हैं, इसकी जो डायमेंशनल फॉर्मूला होता है M L two minus T two और टी इनवर्स वन पी, और जो जी का डायमेंशनल फार्मूला होता है वो होता है M inverse T three T minus two. ये हमको दिया है और हमको फाइंड क्या करना है, फाइंड हमको करना है टी पी। तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, इस तरीके से अरेंज करना है कि जो बा, बाद में जो डायमेंशनल फार्मूला बचे वो क्या बचे, टी पी। टी पी। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, आ, तो इस तरीके जैसे सपोज करो एस सी फाइव जो ऑप्शन दिए है उसी में से एक चूज करना है सबसे पहले। तो S C K square beta G. अब इन सब की वैल्यू हम पुट कर देते हैं। तो एच की वैल्यू कितनी है, M L M L square T minus one, और सी की कितना है एल टी माइनस वन की power five divide by K square beta, K square M L square T minus two T inverse P का स्क्वायर, और जी की है M inverse T three T minus two, और इसका पूरा क्या है, अंडर रूट है। ये होगा। तो ये हमने आ, रख दिया। अब इसको बाद हम क्या करें, जो कैंसिल हो रहा है तो उसको हम कैंसिल कर देते हैं। लाइक पहले सबसे पहले M L two T minus one into L की पावर फाइव टी की power minus five divided by, आप देखो ये एम स्क्वायर हो जाएगा, एम स्क्वायर एल एल की पावर फोर टी की पावर माइनस फोर और टी इनवर्स टी, ये टी फोर टेम्परेचर है तो टी इनवर्स के स्क्वायर ये P into M inverse T three T minus two, और टी एक टी है टाइम और टी पी है टेम्परेचर। इसको जैसे हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखना एम कितना है, एक, बिल्कुल सही, और एल स्क्वायर कितना है, एल फाइव सेवन है, एल सेवन है, टी कितना है, टी की पावर माइनस सिक्स है। अब नीचे देखना है M two M M two M minus one है तो कितना हो जाएगा, एम बचेगा, एल फोर है, टी एल फोर है और हम एल फोर है इधर, और या एक्चुअली ये एल क्यूब है, सॉरी मिस्टेक, एल क्यूब है तो फोर थ्री सेवन हो जाएगा, एल सेवन हो जाएगा, टी कितना है, टी हमको जी माइनस फोर और इधर माइनस टू तो टी की पावर माइनस सिक्स और बचेगा टी, बचेगा सिर्फ माइनस टू टी पी, ये हो जाएगा। अब देखो ये सब कुछ कैंसिल हो रहा है, एम की पावर एम, एल से एल, टी के टी, तो बचता हमें क्या है, सिर्फ और सिर्फ बचता वन अपॉन टी की माइनस टू पी का रूट। इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं, टी की स्क्वायर पी और अंडर रूट से निकलेगा तो टी पी। तो सही ऑप्शन कौन सा होगा, आ, ये, ये वाला, एस सी की पावर फाइव के स्क्वायर बीटा जी का root. So correct answer is this, S C square K B T Y. Next question है कि in the scattering scattering of some elementary particles, the scattering cross section sigma is found to depend on the total energy E and fundamental constant H and C. Using dimensional analysis, the dependence of sigma uh, on this quantity is sigma. सबसे पहले हम लिख रहे हैं सिग्मा, सिग्मा का जो ये है क्रॉस सेक्शन, तो इसका जो होगा वो क्या होगा, मीटर का मीटर स्क्वायर होगा, क्या होगा, मीटर स्क्वायर होगा। दूसरा इसके बाद क्या जो प्लांक कांस्टेंट का वो था वो हमेशा जूल इंटू सेकेंड होता है, और इसके बाद जो सी का होता है वो होता है मीटर इंटू सेकेंड, और इसके बाद जो ई की होते हैं वो क्या होता है, जूल। अब हमको रिजल्टेड क्या मीटर स्क्वायर चाहिए, इन तीनों क्वांटिटी से हमको क्या चाहिए, metre square चाहिए।
I am a devil of my word.
तो मीटर स्क्वायर करने के लिए हम क्या कर देखो एच सी इसका इंटू कर दो, डिवाइड में यदि ई कर दो इसका स्क्वायर कर दे, चेक करो एच और C joule into second, C का कितना है मीटर इंटू सेकेंड और
I am a devil of my word.
Sorry metre पर सेकेंड है, और ई कितना है जूल, और इसका स्क्वायर करना है। देखो जूल से जूल कैंसिल हो जाएगा, सेकेंड से सेकेंड कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा मीटर स्क्वायर, और जो है आ, किसकी है सिग्मा। तो this is the right answer. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा एस सी अपॉन ई।